हेलो अस्सलाम वालेकुम guys, it's me Mohammad Azan khan back on screens. आज जो हमारा लेक्चर है वो चैप्टर नंबर सेवन का बायो में mechanism of Respiration. तो mechanism of Respiration के थ्री स्टेप्स हैं। फर्स्ट स्टेप जो है वो हमारे पास है ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस जो है वो अपने नाम से ही जाहिर है कि हमारे पास इस, इस प्रोसेस में हमारे पास ग्लूकोज की ब्रेकडाउन होती है। तो सिंपली हमारे पास ग्लूकोज, हम सबको पता है कि ग्लूकोज हमारे पास सिक्स कार्बन कंपाउंड है, ये हमारे पास सिक्स कार्बन कंपाउंड से बने। तो जब ग्लूकोज, ग्लाइकोलाइसिस का मतलब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन, तो मतलब जब ग्लूकोज बीच में टूटता है, ब्रेकडाउन होती है उसकी, तो हमारे पास टू पायरुविक एसिड बनता है। पायरुविक एसिड, पायरुविक एसिड जिस तरह मैंने कहा ये सिक्स सी है, तो जब ग्लूकोज बीच में टूटता है तो वो हमारे पास, जाहिर बात है सिक्स सी है तो हमारे पास थ्री सी थ्री सी बनेगा। तो एक पायरुविक एसिड को हम थ्री सी कहते हैं, सही है। एक पायरुविक एसिड को हम थ्री कार्बन कंपाउंड कहते हैं। तो ग्लूकोज इसी को कहते हैं कि ये हमारे पास ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज है, ग्लाइकोलाइसिस, सही है। ग्लाइकोलाइसिस में तो सिर्फ यही होता है, लेकिन फर्दर हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस में ये होता है कि ये हमारे पास होता कहाँ पे glycolysis, it occurs in cytoplasm, ये हमारे पास साइटोप्लाज्म में होता है ग्लाइकोलाइसिस, साइटोप्लाज्म में। और दूसरी बात ये कि ग्लाइकोलाइसिस में हमारे पास ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होता, ऑक्सीजन हमारे पास इसमें इन्वॉल्व, इन्वॉल्व नहीं होता। तो जब ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होता, इसी वजह से हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस में, ग्लाइकोलाइसिस हमारे पास एरोबिक एनारोबिक दोनों में होता है। ग्लाइकोलाइसिस एनारोबिक Respiration और एनारोबिक Respiration दोनों में होता है, तो इसमें ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होता। यही होता है हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस में। अब ग्लाइकोलाइसिस तो इसे हम कहते हैं, लेकिन इसका फर्दर एक रिएक्शन है ग्लाइकोलाइसिस का, इसका हमारे पास फर्दर एक रिएक्शन है। वो रिएक्शन क्या है कि सिंपली हमारे पास ग्लूकोज, जिसको हम C six H twelve O six कहते हैं, सही है, ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, वो हमारे पास फर्दर जाता है। तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल जब हमारे पास इसके, इस रिएक्शन में हमारे पास एन ए डी और ए डी पी हमारे पास ऐड होता है, तो इस वजह से हमारे पास टू पायरुविक एसिड बनता है हमारे पास। फर्दर जब ये ग्लूकोज ब्रेक हो जाता है तो मैंने बताया कि टू पायरुविक एसिड हमारे पास बन जाता है, टू पायरुविक एसिड हमारे पास फर्दर बन जाता है।
सही है। अब जब टू पायरुविक एसिड तो बन गया, लेकिन इसके साथ हमारे पास एटीपी और NADP, NADH, sorry, NADH भी हमारे पास रिलीज हो जाए। एनर्जी मॉलिक्यूल्स है, एटीपी और एनएडीएच हमारे पास एनर्जी मॉलिक्यूल्स है, तो इसी वजह से टू पायरुविक एसिड जब रिलीज बन जाता है उसके साथ हमारे पास एटीपी और एनएडीएच भी हमारे पास के साथ रिलीज हो जाता है। ये हमारे पास पूरा ग्लाइकोलाइसिस था कि ग्लूकोज का मतलब, ग्लाइकोलाइसिस का मतलब breakdown of glucose, glucose break हो जाता है टू पायरुविक एसिड में, ये साइटोप्लाज्म में होता है, ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं होती, इसी वजह से हमारे पास एरोबिक रेस्पिरेशन और एनएरोबिक रेस्पिरेशन दोनों में होता है। ये हमारे पास का फर्दर रिएक्शन है। रिएक्शन हमारे पास फॉर तीनों के हैं, हमारे पास तीनों स्टेप्स के हमारे पास Krebs cycle, glycolysis, electron transport chain, जो स्टेप्स हैं हमारे पास mechanism ऑफ Respiration के, इन तीनों में हमारे पास ये इसके अपने अपने रिएक्शंस हैं। तो ये तो था हमारे पास ग्लाइकोलाइसिस। अब हम आते हैं दूसरे स्टेप की तरफ जो हमारे पास है Krebs cycle. Krebs cycle, Krebs cycle को अगर हम देखें तो सबसे पहले क्रेब्स साइकिल में ये होता है कि हमारे पास पायरुविक एसिड कंप्लीटली ऑक्सीडाइज जाता है। Pyruvic acid acid completely oxidizes, completely oxidizes, सही है। फिर फर्दर हमारे पास क्या होता है, पायरुविक एसिड तो कंप्लीटली ऑक्सीडाइज हो गया, लेकिन ग्लाइकोलाइसिस में फर्दर हमारे पास फॉर्मेशन ऑफ, फॉर्मेशन ऑफ जो मेन पॉइंट है हाई मॉलिक्यूल्स, कौन कौन से, एटीपी, एनएडी, एनर्जी मॉलिक्यूल्स है ना, एनएडी, एनएडीएच, और दूसरा है हमारे पास एटीपी एंड एफएडीएच2। इन दोनों की हमारे पास क्रेब्स साइकिल में फॉर्मेशन होती है। तीसरा हमारे पास इस स्टेप में क्या होता है, formation of high molecules NADH, FATP और FADH2 हमारे पास, FADH2 तो हमारे पास हो गया इसमें, सही है ना, ये तीन मॉलिक्यूल्स हमारे पास हो गए पैदा इसमें। तीसरा स्टेप जो हमारे पास क्रेब्स साइकिल का है वो हमारे पास ये है कि पायरुविक एसिड जो होता है, pyruvic acid changes into acetyl CoA. Pyruvic acid जो है हमारे पास चेंज होता है acetyl CoA before entering into Krebs cycle. Krebs cycle सही ये हमारे पास क्रेब्स साइकिल में एसिटाइल कोए जो है ये हमारे पास चेंज हो जाता है, पायरुविक एसिड जो चेंज होता है एसिटाइल कोए में before entering into the Krebs cycle, क्योंकि इसमें हमारे पास कोएंजाइम ऐड हो जाता है, तो इसलिए हमारे पास एक एसिटाइल कोए में चेंज हो जाता है। अब इसका फर्दर एक रिएक्शन है, जिस तरह मैंने बताया ग्लाइकोलाइसिस का रिएक्शन है, इस तरह हमारे पास क्रेब्स साइकिल का भी एक रिएक्शन है। वो रिएक्शन हमारे पास ये है कि एसिटाइल को ए, एसिटाइल को ए, जिस तरह मैंने बताया कि पायरुविक एसिड चेंज हो गया था ना एसिटाइल को ए में, तो एसिटाइल को ए फर्दर रिएक्शन जाता है, ये को ए जो है कोएंजाइम ये हमारे पास इससे रिलीज जाता है, साथ में फर्दर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है, in the end carbon dioxide बन जाता है, और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड के साथ एटीपी रिलीज जाता है, एनएडीएच रिलीज हो जाता है, एनएडीएच रिलीज हो जाता है, और साथ में एफएडीएच टू भी रिलीज हो जाता है। तो ये है हमारे पास simply reaction of Krebs cycle. सही है कि पायरुविक एसिड कंप्लीट ऑक्सीडाइज होता है, formation of NADH, ATP और एफएडीएच हो जाता है, पायरुविक एसिड चेंज होता है एसिटाइल कोए में before entering into the Krebs cycle. Reaction हमारे पास क्या है, एसिटाइल कोए कोएंजाइम ए रिलीज जाता है, इसमें हमारे पास रिएक्शन में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज जाता है, साथ में एटीपी, एनएडीएच और एफएडीएच टू जो हमारे पास एनर्जी मॉलिक्यूल्स हैं। सही है, तो ये था हमारे पास क्रेब्स साइकिल। अब हम आते हैं तीसरे स्टेप की तरफ। तीसरा स्टेप हमारे पास कौन सा है, वो है हमारे पास, अ, electron transport chain. Electron transport chain तीसरा स्टेप, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन। अब इस इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में हमारे पास क्या होता है, सबसे पहले जो हाई मॉलिक्यूल्स थे हमारे पास, एनर्जी मॉलिक्यूल्स जिसको हम कहते हैं, क्रेब्स साइकिल में, क्रेब्स साइकिल में ग्लाइकोलाइसिस दोनों में हमारे पास एटीपी भी था, एनएडीपी, एनएडीएच भी था और एफएडीएच भी था, लेकिन एटीपी तो किसी काम का नहीं था दोनों में हमारे पास। तो इसमें हमारे पास एनएडीएच, एनएडीएच और एफएडीएच टू वो हमारे पास इसमें यूटिलाइज होंगे, यानी मतलब यूज होंगे। तो NADH, NADH and FADH2 utilizes, utilizes, सही है, फॉर Synthesis of ATP. ATP के सिंथेसिस के लिए एनएडीएच और FADH2 utilise होते हैं। अब आगे हमारे पास फर्दर प्रोसेस क्या होता है कि एनएडीएच और FADH2 हमारे पास अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देते हैं, रिलीजेस इलेक्ट्रॉन, अपना इलेक्ट्रॉन रिलीज जाता है एंड इलेक्ट्रॉन तो रिलीज हो जाता है, इसके इलेक्ट्रॉन के साथ हाइड्रोजन आयंस भी रिलीज कर देते हैं, हाइड्रोजन आयंस, हाइड्रोजन आयन भी अपने साथ रिलीज कर देते हैं। ये तो हो जाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन जब रिलीज जाता है तो ये इलेक्ट्रॉन हमारे पास फर्दर जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के सीरीज में। तो जब इलेक्ट्रॉन हमारे पास चला जाता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सीरीज में, तो इलेक्ट्रॉन रिलीजेस एनर्जी या loses energy, release energy for synthesis of ATP या प्रोडक्शन ऑफ एटीपी भी कह सकते हो। तो जब इलेक्ट्रॉन तो रिलीज जाता है इन दोनों हाई एनर्जी मॉलिक्यूल से, तो ये इलेक्ट्रॉन हमारे पास फर्दर लूजेस एनर्जी, मतलब एनर्जी रिलीज करते हैं फॉर सिंथेसिस ऑफ एटीपी, ATP के सिंथेसिस के लिए। तो मैंने बात इधर भी की थी, लेकिन ये बीच वाला सारा मैकेनिज्म है इसमें। तो सिंथेसिस ऑफ एटीपी के लिए हमारे पास ये एनर्जी, अ, रिलीज जाती है। फिर फर्दर हमारे पास क्या होता है कि हाइड्रोजन आयंस जो होते हैं, हाइड्रोजन आयंस कंबाइन, कंबाइन हो जाते हैं, कंबाइन विद हाइड्रोजन आयन किसके साथ कंबाइन होता है, ऑक्सीजन के साथ, O2 combine हो जाते हैं एंड फॉर्म, एंड फॉर्म क्या बना देते हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब कंबाइन हो जाते हैं तो क्या बना देते हैं, वाटर बना देते हैं, एच टू ओ, आखिर में वाटर बन जाता है। अब इसके आते हैं हम इसके रिएक्शन की तरफ। रिएक्शन, रिएक्शन में हमारे पास क्या होता है, टू हाई मॉलिक्यूल्स है, NADH plus FADH2, सही है। इसका रिएक्शन फर्दर जाता है, ऑक्सीजन ऐड होती है, ऑक्सीजन इसके साथ ऐड हो जाती है और फर्दर हमारे पास वाटर रिलीज होता है। वाटर के साथ एटीपी, साथ में, अ, एनएडी प्लस हाइड्रोजन रिलीज हो गया और प्लस एफएडी।
ये हो जाता है हमारे पास इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का रिएक्शन। अब इस प्लस का निशान क्यों आया हमारे पास? प्लस का निशान इस वजह से आया, इधर हाइड्रोजन भी तो था इन दोनों के पास था, हाइड्रोजन हमारे पास इन दोनों से रिलीज हो गया। मैंने जिस तरह बताया कि हाइड्रोजन रिलीज होता है, जब भी कोई चीज़ रिलीज होता है उस पर पॉजिटिव का चार्ज आता है, तो हाइड्रोजन रिलीज हो गया ऑक्सीजन वाटर के साथ, मतलब ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ मिल गया, तो इस वजह से इसके ऊपर पॉजिटिव का चार्ज आ चुका है। तो ये हमारे पास mechanism of Respiration था, ग्लाइकोलाइसिस भी हो गया, क्रेब्स साइकिल भी हो गया, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन भी हो गया। तो इस वजह से यह था हमारा लेक्चर। और अगर आपको बताया जाए कि mechanism of Respiration का सिर्फ डायग्राम बनाए तो आपने ग्लाइकोलाइसिस, क्रेब्स साइकिल और इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन का रिएक्शन, मतलब तीनों का रिएक्शन मैंने आपको बता दिया है, वो तीनों का रिएक्शन आपने एक साथ कर देने, और ये था आपके पास mechanism of Respiration का, अ, जो है डायग्राम। तो इस वजह से ये था हमारे पास आज का लेक्चर। पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और फिर भी कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट आपके सामने है, कमेंट बॉक्स, और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। अल्लाह हाफ़िज़।